तो हम यहाँ पर देख रहे हैं जेल प्रहरी में जितने भी 2018 में पूछे गया थे question वह भी GK से related ठीक है तो हम यहाँ पर GK से related सारे question देखेंगे और यह हमारा है 30 सितंबर 2018 की second shift का जो भी question है तो यहाँ हम GK के question इसलिए देख रहे हैं ताकि हमें एक मतलब अंदाजा हो मानो संसाधन विकास मन्तराले H. A.R.D. का नाम में क्या कर दिखी है sikra मन्तराले घड़्ट में मन्तराले का नाम अभी क्या कर दिखें ने घोषणा की बहरत की दौ सब से लोक्री प्रतियोगी परिक्षा है संयुक्त प्रव्यस परिक्षा जेई और राष्टी योगिता और प्रव्यस परिक्षा नीट ठीक है जेई और नीट किसके द्वारा आयजित होगी तो ये 2018 के टाइम पर गोशना करी थी तो इसका जो आंसर है वो हमारा आंसर है राष्टी था है एक एनारे तो यह एक्जाम कंड़क्ट कराएगी तो उसका नाम है सीटी ठीक है सीटी के माद्धियम से यहां पर अभी चैन किया जाएगा तो यह वाला कोस्चन भी बनने की संभावना है तो अब देखते हम नेक्ष्ट प्रस ने देखे जैसे कि यहां पर नेक्ष्ट प्रस ने में पुछा गया था कि तुमुकूर जीले के सूखा प्रभावित पावगर छेत्र में 2000 मेगावाट MW की कुल छमता वाले चरण सकती स्थल सोर पार्क का उद्गाटन हुआ है जो किस राज्जे में है ठीक है तो यह किस राज् हमारे लिए सफिसेंट है तो हम देखते हैं यहां पर अगला कोश्चन कि देखिए जैसे कि तीसरा कोश्चन पर पूछा गया था कि निमने लिखित में से मद्देश के तीसरे मुख्यमंत्री कौन थे तो ठीक है आपका जो काम है देखिए जैसे कि जितने भी हमारे यहां पर अभी मुख्यमंत्री हुए तो आपको सारी मतलब सीरियल भाई पता होना ची और उसके बाद इतने भी राज्यपाल हुएं तो सबकी एक एक लिष्ट बना के सारे को किसी ट्रेक बनाकर उन्हें याद कर लीजे ठीक है तो यहां पर इसका जो आंसर होगा वह होगा स्री सब्सक्राइब कर लोगें तो आपको खुद पता चल जाएगा कि किस टाइप से कोश्चन पूछे रहें और किस टाइप से हमें तैयारी करना है तो घूमर किस भारती राज्य का पारंपरिक सामजिक लोग कर नित्ति है ठीक है जैसे भी घूमर नाम आये तो यह आप राज सथाने इसी प्रकार हम नेक्ष्ट्प्रस न देखते हैं या ऑपर देखिया जैसे कि यहां पांचों प्रस न पूछा गया है निमली खित में से किस संस्थान द्वारा जागो ग्रहक जागो जागो जागरुकता अभियान चलाय गया था यह आठ़ा इसका है वाइदा बज वीडियो को पोस्ट करके आप खुद भी आंसर देने की कोशिस करें ठीक है तो देखते हैं अगला कोश्चन देखें जैसे कि यहां पर कोश्चन पुछा गया है कि प्रथम भारती समान चुनाव को वर्स में आज़ित किया गया तो यह आज़ित किया गया था देखें तेजी के भारत में सिरोन सहर भुकंप छेतर वरगी करण के के अंतरगत आता है तो यह की का इस आता है अंतरगत टो वारत में घूiest कि क्या होता है यह भुकंप प्रवाइट ौटे होते हैं तो उन्हें पर वर दिये तो ज़्यादा प्रवाइट छेतर है तो उसे एक केटिगरी में और जैसे उससे थोड़ा कम प्रवाइट है उसे सेकंड केटिगरी में है न तो उसी प्रकार ठरड इस प्रकार इसमें रखा जाता है देखे जैसे कि यह हमारा question पुछा गया था कि जेन साधु तरून सागर का जन्म मद्धपदेश में किस जीले में हुआ था तो इनका जन्म हुआ था दमहों में तो इसी परकार आप जैसे कि लता मंगेसकर किसोर कुमार और बाकी जितने भी famous personality है तो उसके आप जन्म भी प्यार किजिए एक लिश्ट बना याद कर लेना कि देखे जैसे कि हमारा यहां पे कोश्चन पूछा गया है कि भारत में नीजी करण किया गया पहला railway station यहां इस्तित कहां इस्तित है तो इसका जो राइट आंसर है हमारा हभीब गंज का नाम क्या कर दिया गया है अटल प्रस्ण यहां पर देखते हैं जैसे इसमें पूछा गया है कि मद्देश में जापानी ओद्धोगेक टाउंसीप में इस्थापित की जाएगी तो कहां इस्थापित की जाएगी तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वह होगा कहां पर फितंपूर में ठीक है इसी प्र राश्टी योजना यह प्रस्तावीत की जा चुकी है जैसे इसमें यहां पर यह जो हमारे योजना योजना आयोग द्वारा जो द्लान जो होते थे वह अलग है यह आप याद रखिए गा और अभी हमारा फाइव यह प्लान अभी निति आयोग का गठन किया घैट? अब ज वो प्रोसेस है वो थोड़ी अलग है तो यह आप ध्यान रखेगा तो नीती आयोक का गठन 2015 में हुआ था अब देखे जैसे की बारवा प्रसने मद्धिपदेश के कीस जीले में नोरद ही अभ्यारन इस्ती थे ठीक है तो यह हमारे कहा है सागर में और यह मद्धिपदेश का सबसे बड़ा अभ्यारन है अभ्यारन अलग होते हैं और राष्टि उद्ध्यान अलग होते हैं तो सबसे बड़ा अभ्यारन हमारा कहा हो गया सागर में तो इसी का सबसे चोटा यह हम देखे तो कौन सा है राला मंडल ठीक है तो राला मंडल कहां पर है हमारे इंदोर में और यदि आप से पूछे कि मध्यपदेश का सबसे पहला राष्ट उध्यान कौन से है तो कहना किसली ठीक है कहना किसली यह 1933 में राष्ट उध्यान बना था तो इसी पिकर आप देखे जैसे कि हमारे हमने परसु के दिन जो कोश्चन पेपर सोलू कर रहा था उसमें भी राष राष्ट उध्यान से जितने भी हमारे आइंप कोश्चन है वह बनेंगे तो राष्ट उध्यान आपको कंप्लीट करना है राष्ट उध्यान और अभ्यारण और उनमें पाये जाने वाले प्रमुग जीवों के बारे में अब देखे जैसे कि यहां पूछा गया है कि जनव कि एंप के उवा़को नोक्री दी जाए घिक है तो यह हुआ था कहां पर इंदोर में यह आपको यह पता भी नहotechnology आना चैहिए गया अब बताईए ठीक है तो यह है महसवरी साड़ी ठीक है जैसे के रानी अहिल्या भाई होलकर ठीक है होलकर कहां के थे इंदोर के थे ठीक है इंदोर में होलकर थे और ग्वालियर में कौन से थे तो ग्वालियर में क्या थे हमारे सिंधिया ठीक है ग्वालियर में सिंधिया और नीचे वाला पार्टे खंडवा खरगोन वगेरा है न तो यह इंदोर की रियासत के अंतरगत आयते थे ठीक है तो यहीं महस्वरी साड़ी है महस्वर में खंडवा में तो इसी प्रिकार देखें यहां हमारा पंद्रवा प्रसन है तो यह पूछा गया है मद्देश में 2018 के ब जसा का बेसिक कोश्चन इसमें आया हुआ है तो यह आप ध्यान रखी तो देखिए जैसे कि यहां पुछा गया हैätzen जोड़े कि पंद्द मद्धिपदेश का राज की पक्षी है देखिए सेम टू सेम यही कोश्चन MPPSC में पूछा गया था 2008 के कोश्चन पेपर में ठीक है तो उसमें इसका नाम दूद्राज नहीं दिया गया था उसमें दिया गया था मद्धिपदेश में निमली खिती में से कौन सी कछवे की एक मातर प्रजातियां पाई आती है तो इसका है जियो केलोन एलिगेंस ठीक है यह दो चार एसे मतलब टव कोश्चन इसमें डाल देते हैं जिसके बारे में किसी नहीं भी नहीं पढ़ा होगा तो उससे आप प्रस्ण में यहां पर 19 प्रस्ण पुछा गया है कि निमली खिती में से किस सरकारी संस्थान ने भारत में क्रसी अप्सिष्ट के परतिसत का अनुमान लगाया है तो इसका जो हमारा राश्ट्रे इसका हमारा जो राइट आंसर होगा वह होगा केंद्री कटाई उपरांत अ दो चार कोश्चन टफ आ जाते हैं तो उससे डरने की आव सकता नहीं है क्योंकि जो आप से नहीं बन रहा है तो समझो किसी से नहीं बन रहा है निमली कौन सी मिट्टी नदियों के तलचट में तलचट से बनी होती है यह जिसमें पोटास अधिक लेकिन फासफॉरस कम होता है तो यह कोश्चन हमसे पूछा गया था देखे मध्यपदेश की जितनी भी मिट्टी आ है तो सभी में नाइटोजन और फासफॉरस की कमी पाई जाती है ठीक है यह तो आपको एक पाइंट हो गया तो इसमें देखिए जलोड मिट्टी ठीक है अब देखिए नदियों के तलचट पर बनी ठीक है नज दियों के द्वारा बहाकर लाइ गई और तलचट पर बनी कौन सी जलोड मिट्टी ही होती है ठीक है तो यह इसी प्रकार हमारे पीस को स्चन कम्प्लिट हो गया इसी प्रकार हम जल्दी-जल्दी जादर जादर 10 मिट का वीडियो है तो इसमें हम सारे question complete कर लेंगे क्योंकि इन में ज्यादा कुछ बताना नहीं हो जितना अगर कुछ extra point बताना रहेगा तो मैं बता दूँगा बाकि हमारी स्रीच चलती रहेगी मिलते हैं आप next video में